हम अपनी Research Instruments की वैलिडिटी और रिलायबिलिटी वाली गुफ्तगू को जारी रखते हुए अब हम इस मॉड्यूल में वैलिडिटी के कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा एक्सप्लेन करके और फिर वैलिडिटी के डिफरेंट एविडेंसेस पे बात करते हैं। जैसे मैंने आपको पिछले मॉड्यूल में भी बताया कि देखिए वैलिडिटी, वैलिड होने से मुराद यह है कोई भी टेस्ट या कोई भी इंस्ट्रूमेंट है, कोई रिसर्च इंस्ट्रूमेंट है, जैसे क्वेश्चनेयर हो सकता है, जैसे कोई इंटरव्यू हो सकता है, ऑब्जर्वेशन हो सकती है। तो आप ऑब्जर्वेशन के जो टूल बनाएंगे वो टूल वैलिड होने का क्या मतलब है कि वो टूल उसी चीज़ को मेज़र करे जिस चीज़ को मेज़र करने के लिए उसको बनाया गया था। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। देखिए मसलन मैंने एक टूल बनाया जिसके ज़रिए से मैं आपकी ज़हानत को मेज़र करना चाहता हूँ, तो टूल के अंदर मौजूद सवालात वो होने चाहिए जो आपकी ज़हानत के मेज़र के तौर पे इस्तेमाल हो सकते हों। मिसाल मैं आपको यूं दे देता हूँ एक और। देखिए मैं चाहता हूँ कि मैं आपकी राइटिंग स्किल को चेक करूँ। अब राइटिंग स्किल को चेक करने के लिए मैंने आपको एक टेस्ट दिया बना के, और वो टेस्ट सारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पे मुश्तमिल है और वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बहुत अच्छे बने हुए हैं। क्या वो तमाम टेस्ट हल कर लेने से मुझे आपकी राइटिंग स्किल के बारे में कुछ पता चल सकेगा कि वो कैसी है? बेशक आप वो सारे के सारे सवालात के दुरुस्त जवाब दे दें, उनके जवाबात से मैं आपकी राइटिंग स्किल का अंदाज़ा नहीं लगा सकता। तो इस सूरत में मैं ये नहीं कहूँगा कि वो टूल गलत बना हुआ है, उसके क्वेश्चन ठीक बने हुए हैं मल्टीपल चॉइस, लेकिन वो टूल राइटिंग स्किल को मेज़र करने के लिए वैलिड टूल नहीं है। वो इस मकसद के लिए, इस पर्पस के लिए बना हुआ टूल नहीं है, वो इस मकसद को हल नहीं कर सकता। आपकी परफॉर्मेंस चाहे उस टेस्ट पे कैसी भी आ जाए। सो वैलिड होने से मुराद पे ये हुई कि आपका टेस्ट उस चीज़ को मेज़र कर सकता हो जिसको मेज़र करने के लिए वो बना है। और आप किताबों में अक्सर जब ये पढ़ते हैं अपनी टेक्स्ट बुक में तो जनरली वहाँ लिखा होता है कि a test is valid when it measures what it intends to measure. जिस चीज़ को मेज़र करने का उसका मकसद था वो उसको मेज़र करता हो। सो ये इसका बुनियादी कॉन्सेप्ट है। इसको इंश्योर करने के लिए हम वैलिडिटी किसी टूल की देखने के लिए बहुत सारे एविडेंस कलेक्ट कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हम सबूत इकट्ठे कर सकते हैं जो हमें ये बावर कराते हैं कि ये टूल वैलिड है।
अब उसके लिए मैंने आपके स्लाइड पे उन तमाम तरह की एविडेंसेस के नाम लिख दिए। मसलन कंटेंट वैलिडिटी है, ये एक कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी कहलाती है, एक क्राइटेरियन वैलिडिटी है। क्राइटेरियन वैलिडिटी के फिर आगे दो मुख्तलिफ़ किस्में हैं, कंकरेंट और प्रेडिक्टिव वैलिडिटी। और दूसरी तरफ मैंने जो नाम लिखे हुए हैं ये भी तमाम वैलिडिटी एविडेंसेस हैं। लेकिन बुनियादी तौर पे जो मेजरमेंट के एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि एक टूल के वैलिड होने के लिए उसमें कम अज़ कम तीन तरह के एविडेंसेस का होना ज़रूरी है। तीन तरह की सिफ़ात उसमें अगर हमें मिल सकें, उनके सबूत मिल जाएं, तो हम कहते हैं कि ये टेस्ट वैलिड है। और वो तीन जो हैं वो सीज हैं, कंटेंट, कंस्ट्रक्ट, क्राइटेरियन। ये तीन लाजमी है, इसके बगैर टूल वैलिड नहीं होता। लेकिन इसके अलावा इजाफ़ी हैं और जिसमें फेस वैलिडिटी है, कन्वर्जेंट वैलिडिटी है, डाइवर्जेंट है, इकोलॉजिकल वैलिडिटी है, इंटरनल वैलिडिटी है, एक्सटर्नल वैलिडिटी है, ये तमाम कॉन्सेप्ट हैं। अब इस कोर्स में मैं सिर्फ वो ज़रूरी तीन एलिमेंट जो है उनको एक्सप्लेन करूंगा जिनकी मौजूदगी के बगैर किसी भी टेस्ट के वैलिड होने का दावा नहीं किया जा सकता। सो सिर्फ उन तीन को मैं वजाहत से एक्सप्लेन करूंगा। बाकी नाम आपके अपने पढ़ाई के लिए, सेल्फ स्टडी के लिए मैंने लिखे कि अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आप चाहते हैं इसको और पढ़ना तो आप उन तमाम एविडेंसेस के बारे में भी पढ़ सकते हैं। सो इस वक्त स्लाइड पे आपके सामने जो नज़र आ रहे हैं तीन, आने वाले मॉड्यूल्स में मैं इनको एक एक करके आपके लिए एक्सप्लेन करूंगा और आपने इसके कॉन्सेप्ट को समझ के जब आप अपनी रिसर्च का टूल डेवलप करने बैठें तो ये इंश्योर करना है इन तरीक़ों से कि जो टूल बनेगा उसके अंदर ये तीन करेक्टरिस्टिक्स जो हैं ये लाज़मन पाए जाने चाहिए।